तो वहीं कोरिया वन मंडल के सोनहत रेंज में हुई बाघ की मौत के मामले में पिछले तीन दिनों से जांच चल रही है, लेकिन अब तक कुछ भी सामने नहीं आया है। बाघ के बिस्वा को फॉरेंसिक जांच के लिए उत्तर प्रदेश के बरेली स्थित इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट भेजा गया है। वन विभाग की संयुक्त टीम भी संदिग्ध ग्रामीणों से पूछताछ कर रही है। बता दें कि गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, जिसे टाइगर रिजर्व बनाने की प्रक्रिया चल रही है, वहां अब तक तीन बाघ की मौत हो चुकी है। ऐसे में वन विभाग की कार्यशैली पर सवाल उठ रहे हैं। भाजपा नेता के पी सिंह ने बाघ की मौत को लेकर कहा कि वन विभाग के अधिकारी कर्मचारी निर्माण कार्यों में व्यस्त रहते हैं, उन्हें अपने मुख्यालय में रहने का समय नहीं है और ना ही वो फील्ड में नजर आते हैं। ऐसे लोगों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। देखना होगा कि बाघ की मौत मामले की जांच कब तक पूरी होती है और क्या कुछ निकलकर सामने आता है।
हमारी सरकार वन विभाग और पार्क में अरबों रुपए खर्च कर रही है। हजारों अमले हैं, हजारों कर्मचारी हैं, बड़े बड़े अधिकारी कर्मचारी हैं। बीस गांव पच्चीस गांव जो है सेंसियर है, जो पार्क क्षेत्र में आता है। अगर एक एक कर्मचारी भी वहां नियुक्त कर देते तो यही घटना नहीं घटती। तत्काल इनको पता चल जाता है कि कहाँ पर मवेशी मरे हैं। अधिकांश देखा गया है कि मवेशियों को शेर, बाघ, तेंदुआ जो भी मारते हैं उसके लाश पे जहर डाल देते हैं। ये कई बार ये सिद्ध हो चुका है। अगर हर गांव में एक कर्मचारी रहे या एक कर्मचारी तीन गांव पर डे घूम ले तो बीस पच्चीस कर्मचारी ही सोनहत रेंज के पार्क को संभाल सकते हैं। जो सरकार का अरबों रुपया खर्चा है और टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है सोनहत को, जो कि रामगढ़ क्षेत्र में आता है, घोषित है, टाइगर आ भी रहे हैं। ये तीन बाघों की मृत्यु से ऐसा लगता है कि अगर यही प्रकार वन विभाग और पार्क के कर्मचारी रहेंगे तो कभी भी टाइगर रिजर्व सफल नहीं हो पाएगा।